नए साल के लिए परमेश्वर ने कुछ वचनों को दिया है जो मैं आपसे बांटूंगा। हालेलुया। यशायाह की पुस्तक उसका बावन का एक एक से लेकर दो तक कोई अगर
छः।
पढ़ सकता है। यशायाह की पुस्तक उसका बावन का एक से लेकर दो तक।
हे सिय्योन, जाग जाग, अपना बल धारण कर। हे पवित्र नगर यरूशलेम, अपने शोभायमान वस्त्र पहन ले, क्योंकि तेरे बीच खतना रहित और अशुद्ध लोग फिर कभी प्रवेश न करने पाएंगे। अपने ऊपर से धूल झाड़ दे। हे यरूशलेम उठ, हे सिय्योन की बंदी बेटी, अपने गले के बंधन खोल दे।
हालेलुया। ये परमेश्वर का वचन जो परमेश्वर ने मुझे दिया है मैं आपसे बांट रहा हूं। और मैं एक बात आपसे मैं खुलकर कहना चाहता हूं। जब मैं अंदर प्रार्थना कर रहा था, मुझे नहीं पता कि आप किस, आप जो भी लोग आए हैं, आप किस दुख से, आप साल भर दुखी रहे, लेकिन आज वो तुम्हारे दुख का आखिरी दिन है। आज इसी जगह पे बैठे बैठे तुम्हारी बीमारियां तुम्हें छोड़ के जाने वाली हैं। ये मैं आपको झूठी दिलासा नहीं दिला रहा हूं, आपके दिल को मैं बहला नहीं रहा हूं, लेकिन मैं जो कह रहा हूं, ये मेरे मुख से जो शब्द निकल रहे हैं वो परमेश्वर उसका आदर करने वाला है। हालेलुया। जैसे आप परमेश्वर के वचनों को सुनेंगे, मैं आज आपसे फिर से कह रहा हूं, तुम्हारे शरीर में कोई भी बीमारी, कोई भी एलर्जी, कोई भी इन्फेक्शन या ऐसी कोई बीमारी जिसका अभी तक दवा नहीं है, इलाज नहीं है, आज इस जगह में परमेश्वर अद्भुत काम करेगा और आप चंगे होकर जाओगे, आप छुटकारा पाकर जाओगे। यहां देखो, मैं कोई गॉड नहीं हूं, but I am a servant of God, I am a man of God. और आज मुझ में से सुनो, मुझ में से सामर्थ निकलेगी परमेश्वर की, और तुम्हें छूने वाली है, तुम्हें चंगा करने वाली है, तुम्हें छुटकारा देने वाली है। और ये परमेश्वर आज इस जगह में करेगा। Hallelujah, hallelujah. ये कोई ऑर्केस्ट्रा नहीं है, ये वो जगह है जहां खुदा उतरता है और अपनी सामर्थ को प्रकट करता है। Hallelujah, hallelujah. परमेश्वर उसके लोगों से, सिय्योन से, उसकी कलीसिया से वो कह रहा है कि जाग और जाग, अपना बल धारण कर। हालेलुया। परमेश्वर आज आपसे कह रहा है कि अपने बल को धारण कर। हालेलुया। कलीसिया अपने बल को धारण कर, और आपने ये बात को स्वीकार करना है कि हाँ, मैं मेरे बल को धारण करता हूं। क्या आप मुंह खोलकर बोल सकते हैं सभी लोग? बोलो, हाँ, मैं मेरे बल को धारण करता हूं और मेरे वस्त्र को पहन लेता हूं और मेरे ऊपर से मैं धूल को झाड़ देता हूं और मेरे गले के बंधन को खोल देता हूं। हालेलुया। दुष्ट ने आपके बल को चुराया, आपके वस्त्र को गंदा किया होगा और आपके ऊपर बहुत सारी धूल झाड़ दी, डाल दी और आपको दुष्ट ने भले बंधन में आपको जकड़ लिया होगा। लेकिन आज परमेश्वर का ये वचन है कि अपने बल को धारण कर और अपने शोभायमान वस्त्र को पहन ले और अपने ऊपर से धूल को झाड़ दे। हे सिय्योन की बंदी बेटी, अपने गले के बंधन को खोल दे। हालेलुया। आज आपका छुटकारे का और आपके आज़ादी का दिन है। ये साल आपका कैसे बीता मुझे नहीं पता, लेकिन जब आप नए साल में प्रवेश करेंगे तो आप अभी से आप छुटकारे में, आप आज़ादी में, आप चंगाई में, आप आनंद में आप प्रवेश करेंगे। हालेलुया। निर्गमन 20 का, निर्गमन 20 का 23 और 24।
तुम मेरे साथ किसी को सम्मिलित न करना, अर्थात अपने लिए चांदी या सोने से देवताओं को न गढ़ लेना। मेरे लिए मिट्टी की एक वेदी बनाना और अपनी भेड़ बकरियों और गाय बैलों के होम बलि और मेल बलि को उस पर चढ़ाना। जहाँ जहाँ मैं अपने नाम का स्मरण कराऊं, वहाँ वहाँ मैं आकर तुम्हें आशीष दूंगा।
हालेलुया।
असल में परमेश्वर क्या कहना चाहते हैं उसकी कलीसिया से, उसके लोगों से, कि मेरे नाम की एक वेदी बनाना और उस पर बलि चढ़ाना, और मैं आकर तुम्हें मिलूँगा और मैं तुम्हें आशीष दूँगा। हालेलुया। बहुत सारे लोगों की जो वेदियाँ हैं वो गिर गई हैं। परमेश्वर के प्रति जो आपके अंदर प्यार था, जो गंभीरता थी, जो सीरियसनेस था, जो जोश था, जो जुनून था, वो आप में से कईयों का निकल गया है। लेकिन परमेश्वर कह रहे हैं कि आने वाले साल में, आज के दिन से आपने प्रभु के लिए एक वेदी बनाना चाहिए। हालेलुया। और सिर्फ वेदी नहीं बनाना है, आपका एक जीवन जो है वो परमेश्वर के लिए एक बलिदान का जीवन, एक समर्पण का जीवन होना चाहिए। हालेलुया। अगर हम प्रभु में हैं और हमने परमेश्वर के नाम की कोई वेदी नहीं बनाई है, है ना, तो ये बात अच्छी नहीं है। हर किसी के जीवन में एक वेदी होनी चाहिए। आपका परमेश्वर के साथ एक ऐसा रिश्ता होना चाहिए, उस रिश्ते में सैक्रिफाइस जो है, बलिदान नाम की चीज होनी चाहिए। हर कोई परमेश्वर से आशीष पाना चाहता है, लेकिन लोग परमेश्वर के लिए, मैं भेड़ बकरी मुर्गे की बात नहीं कर रहा हूं, ये बहुत साल पहले का बात है जब उस समय ऐसा चलता था। अभी प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पर जो बलि दे दी है, तो अभी आपको परमेश्वर के लिए भेड़ बकरा बलि चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी बातें होती है जिनका हम परमेश्वर के लिए त्याग नहीं कर सकते हैं, सैक्रिफाइस नहीं कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब मैं, आ, प्रार्थना में आया, शुरू शुरू में, अभी करीबन 25-30 साल हो गया मुझे, तो मैं प्रार्थना में भी आता था, मैं प्रभु का भी गाना सुनता था, पिक्चर का भी गाना सुनता था, प्रभु के, आ, सभा में भी जाता था और थिएटर में भी जाके पिक्चर देखता था। मेरा जीवन ऐसा था। और मुझे लगा कि प्रभु में जाते हैं तो दुनिया का भी मज़ा लेना चाहिए, दुनिया में है तो दुनियादारी भी करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा मैं आपसे नहीं कह रहा हूँ, ऐसा मुझे लगता था। हालेलुया। लेकिन परमेश्वर मुझसे बात करने लगा, है ना, कि मैंने मेरे जीवन में उसके नाम की एक वेदी बनाना है और उस पर मैंने उन चीज़ों को बलि करना है, है ना, जो परमेश्वर मुझसे चाहता है। और मैं आपको साफ-साफ कहना चाहता हूँ कि मैं परमेश्वर में बढ़ता गया और मैंने सब तरह की मूवी पिक्चर, सब तरह का सीरियल, सब तरह के पिक्चर के गाने, न जाने कितने साल हो गए, मैंने टोटली उसको छोड़ दिया और परमेश्वर की वेदी पे चढ़ा दिया।
Hallelujah, hallelujah. और जो मैं कह रहा हूं ये बात परमेश्वर जानता है, मेरे फैमिली के लोग जानते हैं। आमीन। मैंने हर तरह का पिक्चर को, सीरियल को, पिक्चर के गानों को, हर ऐसी चीज जो परमेश्वर की दृष्टि में ठीक नहीं है उसे मैंने परमेश्वर की वेदी पे चढ़ा दिया, जला दिया। हालेलुया। परमेश्वर को वेदी चाहिए, वेदी। अगर आपको जिंदगी में आशीष पाना है, आपका जीवन आशीषित होना चाहिए, तो आपने पहला एक वेदी बनाओ। आपका परमेश्वर के साथ क्या वेदी है, आपका परमेश्वर के साथ क्या रिश्ता है, वो रिश्ता कैसा है और आप परमेश्वर के साथ कैसे चलते हैं, आप परमेश्वर के लिए क्या सेक्रीफाइस, क्या बलिदान आपके जीवन में आप करते रहते हैं। क्योंकि जो वेदी होती है उस पर एक ही बार बलिदान नहीं चढ़ाया जाता, उस पे बलिदान चढ़ते रहते हैं। तो आप अपने जीवन में आप परमेश्वर के लिए क्या सेक्रीफाइस, क्या बलिदान आप हमेशा करते रहते हैं। पौलुस ने कहा, जो चीजें, जो बातें मेरे लाभ की थी उनको मैंने हानि समझा परमेश्वर के लिए। हालेलुया। हर कोई चाहता है परमेश्वर उसे आशीष दे, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, परमेश्वर आशीष देने के पहले वो आपसे मिलना चाहता है, और आपसे मिलने के पहले वो देखना चाहता है कि आपने वेदी बनाई है कि नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट है कि परमेश्वर आके आपको मिले और आशीष दे, और उसके लिए आपको वेदी बनाना पड़ेगा। आपको परमेश्वर के साथ एक ऐसा रिश्ता स्थापित करना पड़ेगा। उस रिश्ते में आपको बहुत कुछ छोड़ना पड़ेगा, बहुत कुछ त्यागना पड़ेगा। मैंने मेरे बहुत सारे बेशुमार दोस्त लोग की दोस्ती मैंने छोड़ दी, क्योंकि वे गंदे गंदे मजाक करते थे, गंदी गंदी शायरियां बोलते थे, गंदे गंदे जोक बोलते थे, गंदी गंदी और बहुत सारे ऐसे। मैंने ऐसे मेरे दोस्तों की दोस्ती को मैंने तोड़ दिया, ऐसे दोस्त को मैंने छोड़ दिया। हालेलुया। बहुत सारे लोग आपके जीवन में कई ऐसे दोस्त, ऐसे सहेली होंगे, या कई आपके जीवन में कई लोगों के ऐसे कुछ रिश्ते होंगे जिनको आप छोड़ना पसंद नहीं करते हैं।
प्लीज मुझे गलत ना समझे। हर वो रिश्ता, हर वो दोस्त, हर वो सहेली जो तुम्हें बिगाड़ता है, तुम्हारे जीवन में एक रुकावट पैदा करता है, तुम्हें परमेश्वर में बढ़ने से रोकता है, तुम्हें पवित्र जीवन जीने से तुम्हारे, तुम्हारे उसमें दखलंदाजी करता है, हर ऐसे रिश्ते को, हर ऐसे दोस्त को, हर ऐसे सहेली को, हर ऐसे व्यक्ति को आपके जीवन से अलग करो, या तो फिर अपने आप को उस व्यक्ति से अलग करो। हालेलुया। दोस्ती करना गुनाह नहीं है, रिश्ते बनाना गुनाह नहीं है, लेकिन आपको देखना है कि मेरा कौन सा दोस्त, मेरी कौन सी सहेली, मेरा कौन सा रिश्तेदार या कौन है, कौन सा वो व्यक्ति है जो मुझे प्रभु में बढ़ने के लिए रुकावट है, मेरे, मेरे अभिषेक को वो लेता है। मैंने ऐसे बहुत सारे दोस्ती रिश्ते तोड़े हैं जो मुझे परमेश्वर में चलने से रोकते हैं, प्रभु में बढ़ने से रोकते हैं। Hallelujah, hallelujah. मेरी दोस्ती हजारों से होगी, पर मैं गिने चुने लोगों के साथ उठता बैठता हूं। Hallelujah, hallelujah. मैं दिखता हूं आपके जैसे आम साधारण इंसान, लेकिन मैं अंदर से बहुत अलग हूं। मेरा प्रभु जानता है, 25-30 साल हुआ मेरे मुंह से कभी भी गाली परमेश्वर ने निकलने नहीं दी। गालियां तो मैं इतनी देता था कि मेरे माँ-बाप को भी मैं नहीं छोड़ता था। लेकिन आप सोचिए, मुंबई देश में 25 साल अगर किसी के मुंह से गाली नहीं निकली तो ये छोटी-मोटी बात नहीं है। आज अगर आप दुनिया में देखो, बिना गाली के एक दिन भी किसी का कट जाए तो मान जाओ, बिना गाली के लोगों की बातें पूरी नहीं होती। हालेलुया। लेकिन परमेश्वर ने मेरे जीवन को कुछ इस कदर बदल दिया। मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूं। मैंने, मैंने एक वेदी बनाई। बहुत सारे लोग प्रभु में हैं, लेकिन उनका वेदी नहीं है। आपका कोई गवाही नहीं है। आपका परमेश्वर के साथ कोई कमिटमेंट है क्या? कोई समर्पण है क्या? आप प्रभु के प्रति कितना गंभीर है, कितना सीरियस है, और आप हमेशा कितना सैक्रिफाइस करते रहते हैं परमेश्वर के लिए।
मैं हमारे जो पास्टर थे पहले, मैं उनको हमेशा पूछता था कि मुझे सिर्फ बताइए कि क्या गलत है, बस उसे मैं छोड़ दूँगा। और आज लोगों को अगर बता भी दो कि ये गलत है ना, तो भी लोग छोड़ते नहीं हैं। पर मेरे टाइम पे मैं पास्टर को पूछता था कि पास्टर और क्या गलत है आप मुझे बताइए। हाँ, मैं दस मिनट में दस सिगरेट पीने वाला व्यक्ति, एक साथ दो दो तीन तीन मुँह में रख के सिगरेट पीता था, विस्की ब्रांडी पीता था, बाप को पत्थर से मारने का, भाई लोगों को कच्ची लेके दौड़ने का, माँ को गंदी गंदी गाली देने का। आप ये मत समझो कि मैं बहुत अच्छा था, मैं बहुत बुरा था। मेरे जैसा, मेरे जैसा बिगड़ेला इंसान इधर कोई भी नहीं होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने एक वेदी बनाई, मैंने परमेश्वर के साथ एक रिश्ता स्थापित किया और मैंने हमेशा मेरे जीवन में वो वेदी पे बलि चढ़ाता रहा। दोस्ती का बलि चढ़ाया, रिश्तों का बलि चढ़ाया, जो चीज़ें मुझे बहुत पसंद थी उसकी मैंने बलि चढ़ाई। और आज भी मेरे जीवन में मैं कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ हमेशा जब मुझे पता चलता है कि ये बात प्रभु को पसंद नहीं है, ये चीज़ परमेश्वर को अच्छी नहीं लगती है, ये परमेश्वर की दृष्टि में सही नहीं है, मैं उसे छोड़ देता हूँ, उसको मैं बलि कर देता हूँ। हालेलुया। तो बलिदान जो है वो वेदी पे चढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि बलिदान अगर चढ़ता रहेगा तो ही आग जलती रहेगी। आग को जलाए रखने के लिए बलिदान का चढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो आपके जीवन में आप जब से प्रभु में आए, मुझे नहीं पता आपने क्या बलि चढ़ाया और अभी तक आपने कितनी बलि चढ़ाई, क्या-क्या चीज़ों का आपने सेक्रीफाइस किया, त्याग किया, मुझे नहीं पता। हालेलुया। बहुत सारे लोग तो अपनी नींद का भी बलिदान नहीं चढ़ा पाते हैं, नींद का बलिदान नहीं चढ़ा पाते हैं। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम है नींद। कई लोगों का प्रॉब्लम है हमेशा बस खाते रहना। कुछ लोग तो यहाँ पे भी आके एसी में सो जाते हैं और समझ में नहीं आता, इतना दूर से आते हैं, गाड़ी बड़ा खर्चा करके यहाँ सो जाते हैं। अच्छा है घर में ही सो जाओ, इतना काहे को गाड़ी बड़ा खर्चा करने का, टाइम अपना वेस्ट करने का, इधर आके सोने का। हाँ, ये हॉल दिया गया है आपको सोने के लिए नहीं।
आपको जागने के लिए। हालेलुया। बाजूवाले को बोलो, सुनना है, सोना नहीं है। कई लोगों को घर में नींद नहीं आती, उनको प्रभु की सभा में नींद आती है, क्योंकि घर में वो दुखी हैं, यहाँ पे इतने सुखी है। हालेलुया। तो परमेश्वर चाहता है कि उसके लोग, हर एक व्यक्ति, आप जो भी प्रभु में, आपने एक वेदी बनाना चाहिए। परमेश्वर के साथ आपका एक ऐसा रिश्ता होना चाहिए और हमेशा उस रिश्ते में, उस वेदी पर आप हमेशा कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपने चढ़ाते रहना चाहिए। हालेलुया। कई लोगों का बात करने का आदत अच्छा नहीं है, आपने उसको सुधारना चाहिए। कई लोगों की नजर ठीक नहीं रहती, आपने उसको ठीक करना है। हेलो। कई लोगों को बहुत हमेशा नींद नींद नींद, वो नींद को चढ़ा दो। खाने का हमेशा खाने का ही पड़ा रहता है लोगों को, उसको आप चढ़ा दो। और जितना जरूरी है उतना ही खाइए। जो ज्यादा खाता है वो जल्दी मर जाता है। जो लोग ज्यादा खाते हैं, ज्यादा सोते हैं, वो जल्दी दुनिया छोड़ के चले जाते हैं। कम खाने वाला, कम सोने वाला लंबा जीता है। अब आपको क्या चाहिए वो आप सोचिए। हालेलुया, हालेलुया। यशायाह साठ का, साठ का एक पढ़िए।
उठ, प्रकाशमान हो, क्योंकि तेरा प्रकाश आ गया है और यहोवा का तेज तेरे ऊपर उदय हुआ है।
हालेलुया। परमेश्वर का वचन कह रहा है आज आपसे कि उठ। आपको लगता है कि अब मैं मेरी जिंदगी में नहीं उठ सकता, मैं कुछ नहीं कर सकता। परमेश्वर का वचन कहता है कि उठ मेरे बेटे, मेरी बेटी, उठ, प्रकाशमान हो, क्योंकि यहोवा का तेज, परमेश्वर की महिमा तुझ पर उदय हुई है। हालेलुया। आप, आप ऐरे गहरे नथु खैरे नहीं है।
आपके ऊपर परमेश्वर की महिमा जो है वो उंडेली गई है। हालेलुया। प्रभु का वचन कहता है कि वो जो मुझे सामर्थ देता है उसके द्वारा मैं सब कुछ कर सकता हूँ। परमेश्वर के लोगों, कभी भी जिंदगी में मत बोलो कि मैं ये नहीं कर सकता, मुझसे नहीं हो सकता। आपको ये कहना है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मेरा परमेश्वर मेरा साथ देता है, वो मुझे सामर्थ देता है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। हालेलुया। मुझे पहला लगता था मैं साइकिल नहीं चला सकता, फिर बाद में लगा कि टू व्हीलर तो चला ही नहीं सकता, फिर लगा फोर व्हीलर तो कभी नहीं चला पाऊँगा, अभी सब चला लेता, अभी ट्रक दे दो तो वो भी चला दूँगा। हालेलुया। कोई आपको छोटा नहीं बनाता, आपकी सोच आपको छोटा बनाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप सोचते क्या हैं। हालेलुया। तो परमेश्वर का वचन कहता है कि वो जो मुझे सामर्थ देता है उसके द्वारा मैं सब कुछ कर सकता हूँ। सब कुछ। मेरी वाइफ को अच्छा खाना पकाने को नहीं आता था, उसका रोटी और पापड़ में कोई फर्क नहीं था। लेकिन आज मैं बड़े से बड़े होटल में खाना खाता हूँ, सच बोलता हूँ, मुझे वो टेस्ट नहीं आता जो उसके हाथ के खाने में आता है। हेलो, कई लोगों को दूसरे की बीवी के हाथ के खाने में बहुत टेस्ट आता है। किसी और की बीवी बना के दे तो बहुत टेस्ट आता है और अपनी वाली का फीका लगता है। कुछ तो प्रॉब्लम है उस व्यक्ति के अंदर। मुझे मत पूछिए, उसी को पूछिए। और मैं हमेशा उसके हाथ के खाने की मैं तारीफ करता हूँ। ये बात वो जानती है, मेरे बच्चे जानते हैं, और जो मैं बोल रहा हूँ मैं दिल से बोल रहा हूँ।
हालेलुया। इतना साल मैंने, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, हयात ऐसे बड़े-बड़े होटलों में भी मैंने खाना खाया है, लेकिन मुझे वो, वो स्वाद नहीं आता, क्योंकि जितने भी होटलों में खाना बनता है ना, वो मोहब्बत से नहीं बनता, वो नौकरी है बोल के बनता है। पर वो जो बनाती है वो प्रेम से बनाती है। अब प्रेम से जो चीज़ बनती है उसमें स्वाद आता है। Hallelujah, hallelujah. तो उठ, प्रकाशमान हो, यहोवा का तेज तुझ पर उदय हुआ है। यशायाह चौवन का दो पढ़िए। यशायाह चौवन का दो, फिफ्टी फोर का टू, यशायाह फिफ्टी फोर का टू,
अपने तंबू का स्थान चौड़ा कर और तेरे डेरे के पट लंबे किए जाए, हाथ मत रोक, रस्सियों को लंबी और खूंटों को दृढ़ कर,
आगे पढ़िए।
क्योंकि तू दाहिने बाएँ फैलेगी और तेरा वंश जाति जाति का अधिकारी होगा और उजड़े हुए नगरों को फिर से बसाएगा।
हालेलुया। परमेश्वर का वचन कह रहा है कि अपने तंबुओं को, अपने विचारों को, अपने हृदय को चौड़ा कर, क्योंकि तू दाएँ बाएँ फैलेगा। हालेलुया। अपने विश्वास को चौड़ा करो, अपने विचार को चौड़ा करो। हालेलुया। परमेश्वर कह रहे हैं अपने तंबू को चौड़ा कर, तू दाएँ दाहिने और बाएँ फैलेगी, तेरा वंश जाति जाति का अधिकारी होगा और तू उजड़े हुए नगरों को फिर से बसाएगा। पता है उजड़े हुए नगरों को कौन बसाएगा? आप। अपने दिल को चौड़ा करो, परमेश्वर आपके साथ में है। आप अपने परिवार को आप तो बसाएँगे, लेकिन परमेश्वर का वचन कह रहा है कि तू उजड़े हुए नगरों को फिर से बसाएगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे लोगों का विवाहित जीवन है, बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जो उजड़ गए हैं, और परमेश्वर कह रहा है कि तू उन्हें फिर से बसाएगा। बहुत सारे लोग की जिंदगियाँ उजड़ गई हैं। मेरे इतने साल की जिंदगी मैंने देखा, बहुत सारे लोगों का व्यक्तिगत जीवन उजड़ गया था, किसी का विवाहित जीवन उजड़ गया था, किसी का परिवार उजड़ गया था, किसी का काम धंधा उजड़ गया था, लेकिन परमेश्वर ने मेरे द्वारा वो बसाया है।
हालेलुया।
आप में से बहुत सारे लोग इस बात को जानते हैं। Hallelujah, hallelujah. बहुत सारे लोग आपकी जिंदगी बर्बादी के कगार पे थी, लेकिन परमेश्वर ने जब आपसे कहा कि मुझसे बात करें, मुझसे मिले, उसके बाद से तुम्हारा दिशा जो है वो बदल गई है। जिनका घर बसा है, जिनकी जिंदगी बसी है, वो मेरी बात को समझते होंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ।
हालेलुया।
Hallelujah, hallelujah. काश परमेश्वर मुझे तुम्हें ना देता तो तुम में से बहुतों की जिंदगी बर्बाद हो गई होती। आप जानते हैं आप में से बहुत सारे लोग कि मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे द्वारा परमेश्वर ने तुम्हारा जीवन में, तुम्हारा परिवार में क्या किया है, आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं। प्रभु को महिमा मिले कि उसने मेरा इस्तेमाल किया उजड़े हुए नगरों को बसाने के लिए।
आमीन, आमीन।
Hallelujah, hallelujah.
hallelujah, Hallelujah.
यशायाह 61 का 1 पढ़िए।
प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है, क्योंकि यहोवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया और मुझे इसलिए भेजा है कि खेदित मन के लोगों को शांति दूं, कि बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करो।
हालेलुया। सभी लोग बोलिए, प्रभु यहोवा का आत्मा।
प्रभु यहोवा का आत्मा,
सभी लोग, सभी लोग, सभी लोग, प्रभु यहोवा का आत्मा
प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है।
मुझ पर है। हालेलुया। आपको ये बात जानना बहुत जरूरी है कि प्रभु यहोवा परमेश्वर का जो आत्मा है वो आपके ऊपर है, और परमेश्वर ने आपको सुसमाचार सुनाने के लिए भेजा है। आपने, परमेश्वर ने आपका अभिषेक किया है और उसने आपको इसलिए भेजा है कि खेदित मन के लोगों को शांति दूं, कि बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करो। कई बार हम लोग हमेशा रोते रहते, रोते रहते, रोते रोते, हमेशा रोते रहते हम लोग। आपको पहली बात समझना है कि परमेश्वर का जो आत्मा है वो आपके ऊपर है, और प्रभु ने आपको रखा है कि जो लोग खेदित दुखी मन के लोग हैं, आपने उन्हें शांति देना है, आपने उन्हें दिलासा देना है। अगर हम ही हमेशा रोते रहेंगे तो फिर उनका क्या होगा? Hallelujah, hallelujah. मैं एक, एक वचन आपके लिए पढ़ना चाहता हूं जल्दी से खत्म करने के पहले। लूका की पुस्तक, लूका की पुस्तक 2 का 36 और 38।
आशेर के गोत्र में से हन्ना नामक फनुएल की बेटी एक भविष्यद्वक्तिन थी। वह बहुत बूढ़ी थी और विवाह होने के बाद सात वर्ष अपने पति के साथ रह पाई थी। वह चौरासी वर्ष से विधवा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी, पर उपवास और प्रार्थना कर करके रात दिन उपासना किया करती थी। और वह उस घड़ी वहाँ आकर प्रभु का धन्यवाद करने लगी और उन सबों से जो यरूशलेम के छुटकारे की बाट जोहते थे उस बालक के विषय में बातें करने लगी।
हालेलुया। ये एक ऐसा वचन है, मुझे बहुत मेरे दिल को छूता है कि एक, एक स्त्री थी, जब भी उसका शादी हुआ तो सात साल सिर्फ पति के साथ रही और उसके बाद उसका पति गुजर गया और चौरासी साल से विधवा थी। कितना? चौरासी साल से विधवा थी। उसने किसी भी दूसरे आदमी से शादी नहीं किया। चौरासी साल से विधवा थी। हालेलुया। मैं कहना चाहता हूं कि जब इसका पति गुजरा तब ये एक जवान खूबसूरत लड़की थी, लेकिन परमेश्वर की दीवानी थी, परमेश्वर की प्रेमी थी, बहुत परमेश्वर को प्यार करती थी। पति इसका गुजर गया। कई लोग को लगता है मेरा पति गुजर गया तो मेरा घर उजड़ गया। ऐसा नहीं है। परमेश्वर संभालते हैं, दुनिया को संभालते हैं, तुम्हें भी संभालेंगे, तुम्हारी जिंदगी को संभालेंगे, तुम्हारे परिवार को संभालेंगे परमेश्वर। हालेलुया। और सात साल पति के साथ रही, उसके बाद जब पति गुजर गया तो चौरासी साल से विधवा थी। लेकिन ये विधवा होकर ये घर में नहीं बैठी थी, रोते नहीं बैठी, परमेश्वर को दोष नहीं लगा रही है कि तूने, तूने मेरे पति को छीन लिया, मुझे पति का सुख प्यार नहीं मिला, मेरी जवानी में तूने मेरे आदमी को उठा लिया। उसने परमेश्वर से सवाल नहीं किया, शिकायत नहीं किया, कोई कुड़कुड़ नहीं किया, प्रभु से नाराज नहीं हुई और घर में रोते नहीं बैठी। परमेश्वर का वचन कहता है, सुनिए सभी लोगों, परमेश्वर का वचन कहता है कि वो चौरासी साल से विधवा थी, लेकिन परमेश्वर के मंदिर को नहीं छोड़ती थी। कितनी बड़ी बात है। एक एक लोग के जीवन में कुछ हो जाए, महीना महीना, दो दो महीना वो परमेश्वर के मंदिर में, भवन में आते नहीं है। लेकिन चौरासी साल से वो परमेश्वर के मंदिर को उसने कभी छोड़ा नहीं। और लिखा है वो उपास, उपवास करती थी, वो प्रार्थना करती थी, वो परमेश्वर की आराधना करती थी। चौरासी साल उसकी जिंदगी का एक बड़ा इतिहास रहा कि कभी भी उसने परमेश्वर के मंदिर को नहीं छोड़ा, उपवास करना बंद नहीं किया, प्रार्थना करना बंद नहीं किया, परमेश्वर की आराधना करना बंद नहीं किया, परमेश्वर की सेवा करना, प्रचार करना उसने बंद नहीं किया। इसे कहते हैं मोहब्बत। हालेलुया। इसे कहते हैं मोहब्बत। मुझे नहीं पता कि आपकी जिंदगी में आपने क्या खोया। मैंने बहुत कुछ खोया है। मैंने बाप को खोया, मैंने माँ को खोया, हमारे दो बच्चे खोए, बहुत कुछ मेरी जिंदगी में मैंने खोया है। लेकिन मैं परमेश्वर के मंदिर में आना मैंने बंद नहीं किया। मैंने प्रार्थना करना, उपवास करना, प्रभु के वचनों को पढ़ना मैंने बंद नहीं किया। परमेश्वर की सेवा करना मैंने बंद नहीं किया। हालेलुया। कभी भी कुछ मिलता है बोल के प्रभु के लिए कभी भी कुछ आप करेंगे तो ऐसा मत सोचिए। हालेलुया। आप प्रभु के लिए जियो, परमेश्वर आपको सब देंगे। प्रभु आपको सब देंगे, सब देंगे। जो तुम्हें चाहिए, तुम्हारे बच्चों को चाहिए, परमेश्वर आपको सब देंगे। लेकिन परमेश्वर के लिए जीने का, उसके साथ चलने का जो जज्बा है, जो इरादा है, वो आपका पक्का होना चाहिए। Hallelujah, hallelujah. मेरे, मेरे पच्चीस तीस साल की जिंदगी में मैंने देखा परमेश्वर मेरा विश्वास योग्य रहा, मेरे साथ वफादार रहा, ईमानदार रहा, ना धोखा दिया ना छोड़ा प्रभु ने, ना ही मरने को दिया। कम से कम दस बार मैंने मेरी ज़िंदगी में सुसाइड करने का सोचा। ऐसी हालात, ऐसी परिस्थितियां मैं कंटाल गया, लेकिन परमेश्वर ने मरने नहीं दिया। उसने मुझे जिंदा रखा उसकी महिमा के लिए, तुम्हारे लिए परमेश्वर ने मुझे जिंदा रखा। अगर यहाँ कोई बैठा है और आप अपनी ज़िंदगी से कंटाल गए और आप सोच रहे कहीं से मुझे मृत्यु आ जाए, ये ऊपर वाला बुला ले, तो मैं कैंसिल कर रहा हूँ और मैंने कर दिया। तुम्हारे विचार इसी वक्त चेंज हो गए, अब तुम नहीं मरोगे, अब तुम जियोगे और प्रभु के लिए जियोगे और खूब जियोगे।
क्योंकि यहाँ ऐसा भी व्यक्ति है कि आप कंटाल गए थे, आप आपको जीने की तमन्ना नहीं थी, आप इधर आज आना भी नहीं चाहते थे आप, लेकिन आप आ गए। हेलो, मैं पूछ के आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहता हूं, क्योंकि खत्म होएगा तो बाद में बहुत लोग आपको पकड़ के पूछेंगे क्या रे तू मरने का सोच रही थी। पर मुझे ये बात पक्का पता है कि यहां पे ऐसे कुछ लोग हैं, आप, आप कंटाल गए, आप टूट गए, बाप जीना नहीं चाहते, आपको लगता है क्या रह गया, किसके लिए जीऊं। मैं आपसे कहता हूं परमेश्वर के लिए जियो, परमेश्वर के लिए जियो। ये जिंदगी उसी ने तो आपको दी है। हाँ, किसने आपको मां के पेट में किसने बनाया, किसने तैयार किया, किसने? पता है घर में बच्चे को कौन तैयार करता है? न मां न बाप, परमेश्वर तैयार करता है और वो दुनिया में लाता है। ये जिंदगी उसकी देन है। एक दिन हर कोई मरेगा और परमेश्वर न्याय करेंगे कि जो जिंदगी मैंने तुझे दी थी तूने मेरे लिए नहीं जिया, तो सबके लिए जिया। कई लोग कहते हैं मेरे दो छोटे बच्चे हैं, बस मैं इनके लिए जी रही हूँ, नहीं तो मैं कब का मर जाती। मत जियो, मैं आपको बोलना चाहता हूँ, किसी के लिए मत जियो। मेरी बात को समझ के लो, गलत ना लो। आपको किसी के लिए जीने की जरूरत नहीं है, आप परमेश्वर के लिए जियो। जब आप परमेश्वर के लिए जीते हैं ना, तो तुम्हारे द्वारा परमेश्वर बहुतों को जीवन देता है। जब आप परमेश्वर के लिए जीते हैं, परमेश्वर तुम्हारे द्वारा बहुतों का भला करता है। मैं मेरी बीवी के लिए नहीं जीता, मैं मेरे बच्चों के लिए नहीं जीता, मैं किसी के लिए नहीं जीता। अगर आप मुझे पूछेंगे पास्टर आप दुनिया में आप क्यों जी रहे, तो मेरा एक ही जवाब है, मैं मेरे परमेश्वर के लिए जी रहा हूं। हालेलुया। मैं किसके लिए जी रहा हूं? मेरे परमेश्वर के लिए। उसने मुझे जिंदगी दी है ना। ये जिंदगी मैंने खरीद के लाई, ना मैंने भाड़े पे लाई, और ना किसी ने मुझे उधार दिए। एक बार अगर आप समझ जाएं कि ये जिंदगी आपको किसने दी है, तो फिर आप कभी भी जिंदगी किसी और के लिए नहीं जिएंगे। मैं मेरा जिंदगी मेरे परमेश्वर के लिए जीता हूं।
आप आपका जिंदगी आप किसके लिए जी रहे? अगर आप कहते हैं मैं मेरी बीवी के लिए जी रहा हूं, आप गलत हैं। आप कहते हैं मैं मेरे बच्चों के लिए जीता हूं, गलत है। आप कहते हैं मैं मेरे माँ बाप के लिए जीता हूं, गलत है। ये जिंदगी आपको परमेश्वर ने दिया, परमेश्वर के लिए जियो, मरो मत। मरना तो एक दिन है ही है, नहीं चाहोगे तो भी मरोगे। दुनिया में आए हैं ना, मरने का मत सोचो, जियो। मरना बड़ी बात नहीं है, मरने में कोई मर्दानगी नहीं है, जी कर दिखाओ वो मर्दानगी है। बजो लोग बोलो, मरना कोई बड़ी बात नहीं है। हाँ, मरना कोई बड़ी बात नहीं, उसमें कोई मर्दानगी नहीं है। मर गया तो कोई बड़ी बात नहीं है, जी कर दिखाओ। मैं भी दस बार मरने की सोच रहा था, कोई बड़ी बात नहीं थी। जी कर दिखाओ दुनिया में, वो बड़ी बात है। और मैंने मेरा जीवन परमेश्वर को दे दिया, आज मैं परमेश्वर के लिए जीता हूं। जो चीज परमेश्वर को पसंद नहीं है मैं उसे छोड़ देता, बंद कर देता हूं। हालेलुया। किसने आपको ये जिंदगी दी है? आपको परमेश्वर ने दी है, और आप परमेश्वर के लिए जियो। मेरे बच्चों को भी मैंने कहा, मैं तुमको मेरे लिए नहीं पाल रहा हूं, तुम्हारी कमाई खाने के लिए मैं नहीं पाल रहा हूं। मैंने कहा मैं तुमको परमेश्वर के लिए पाल रहा हूं कि तुम बड़े होकर तुम्हारी जिंदगी परमेश्वर के काम आए, बस। मुझे नहीं पता कि आप आपके बच्चों को किस लिए पाल रहे हो। अगर आपका इरादा ठीक है ना तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। अगर आपका इरादा ठीक नहीं है ना तो फिर कुछ भी नहीं ठीक होगा। तो अपने बेटे के लिए मत जियो, बेटी के लिए मत जियो, किसी के लिए मत जियो, आप परमेश्वर के लिए जियो। जब आप परमेश्वर के लिए जीते हैं ना तो परमेश्वर आपको इस योग्य बनाते हैं, इस लायक बनाते हैं कि तुम्हारे द्वारा परमेश्वर तुम्हारे मम्मी का, पापा का, बीवी का, बच्चों का, पड़ोसी का, दूसरों का, सबका परमेश्वर भला कराते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? परमेश्वर के लिए जीना सीखो, परमेश्वर तुम्हें इस योग्य, इस काबिल बनाएंगे। मैंने परमेश्वर के लिए जीना सीखा, परमेश्वर ने मेरा इस्तेमाल मेरे माँ बाप के लिए किया, परमेश्वर ने मेरे द्वारा भी बच्चों का बच्चों का भला किया और तुम्हारा भी किया है। मेरी सोच, मेरा कॉन्सेप्ट एकदम सही है कि ये जिंदगी जिसने मुझे दी है मैं उसी के लिए जीऊंगा। हेलो। और जब मैंने परमेश्वर के लिए जीना शुरू किया तो आप, आप जो है ना, आप परमेश्वर की प्रजा हैं, परमेश्वर के लोग हैं। मेरी, मेरे इरादे ठीक थे, परमेश्वर ने आपको भी दे दिया।
कई लोग तो एकटा जीव सदाशिव, अपने लिए जीते हैं, अपने लिए ही मरते हैं। परमेश्वर के लिए जियो, तब परमेश्वर तुम्हारे द्वारा तुम्हारे माँ बाप का भी भला कराएगा, तुम्हारे बच्चों का भी भला कराएगा परमेश्वर, तुम्हारे पड़ोसियों का भी तुम्हारे द्वारा भला कराएगा, तुम्हारे द्वारा बहुतों का परमेश्वर भला कराएगा। जब आप परमेश्वर के लिए जीते हैं ना, तब परमेश्वर तुम्हारे जीवन का इस्तेमाल बहुतों के लिए करते हैं। आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है। आज मेरा एक सवाल है, आप किसके लिए जी रहे? पैसा कमाने के लिए? आपका कोई अरमान है, कोई सपना है, उसको पूरा करने के लिए, आपका कोर्स पूरा करने के लिए, आपका पढ़ाई पूरा करने के लिए, या इस दुनिया में कुछ बनने के लिए आप जी रहे हैं, या फेमस होने के लिए जी रहे हैं? किसके लिए हम जी रहे? ये जिंदगी खत्म हो जाएगी, हर किसी की जिंदगी खत्म हो जाएगी और कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए परमेश्वर ने हर किसी को जिंदगी दी है। और आप सभी से मेरा कहना है कि परमेश्वर के लिए जियो, काम करो तो ऐसा करो खुदा के लिए, काम करो तो ऐसा करो खुदा के लिए कि खुदा भी तुम्हें याद करे सदा के लिए। हालेलुया। इस दुनिया में हर कोई जीता, जानवर भी जीते, कुत्ते बिल्ली भी जीते, पंछी भी जीते हैं, पर परमेश्वर क्या देख रहा है? मेरे लिए कोई नहीं जीता। परमेश्वर के लिए जियो। मैं आपको फिर से कह रहा हूं, परमेश्वर के लिए जीना सीखो, परमेश्वर के लिए जियो, मरो मत। मैंने मेरे मरने का विचार कैंसिल किया। प्रभु ने कहा मरेगा कोई बड़ा काम नहीं करेगा, कोई मर्दानगी नहीं है, मरना बुजदिली है, डरपोक लोग हैं जो मर जाते हैं। मर्द हो, मर्दानगी है तो जी कर दिखाओ। हालेलुया। हाँ, कई लोग रो रो कंटाल के, अभी मैं मर जाएगी, जल्दी मर जा, कोई बड़ा काम नहीं है मर गया तो। कई लोग बोलते मैं मर जाएगी ना, मैं मर जाएगा ना, सबको मालूम पड़ेगा। क्या मालूम पड़ेगा? कुछ नहीं मालूम पड़ेगा, यही मालूम पड़ेगा तू मर गया।
बाकी कुछ नहीं मालूम पड़ेगा, सिर्फ इतना ही मालूम पड़ेगा, अरे वो मर गया, अरे वो मर गया, अरे वो मर गया। क्या मालूम पड़ेगा? कुछ नहीं मालूम पड़ेगा। अगर तुम जिएगा ना तो जमाने को मालूम पड़ेगा। कभी भी कोई आपको बोलता है मैं मर जाएगा ना, बोलने का जल्दी जा। जितना आप रोकते हैं ना, ए, अरे मर मत, मर मत, ऐसा मत कर, नहीं मैं मरेगा, एक्साइटमेंट आता है। इसलिए कभी भी कोई भी आदमी, औरत, बच्चे, कोई बोलता है मैं मर जाएगा, बोलने का जल्दी कर, जल्दी कर, जल्दी कर। उसको ऐसा झटका लगता है, हाँ? मैं मरने का बोल रहा हूं और ये बोलते जल्दी कर, मतलब ये चाहते हैं मैं मर जाऊं। तो वो बोलता अभी मैं नहीं मरूंगा, अभी मैं जीऊंगा। भूले से भी कोई कभी मेरे को नहीं बोला मैं मर जाएगा। आप बोलेगा ना मर जाएगा, मैं बोलेगा जल्दी मर, तुमको जल्दी गाड़ देगा। हालेलुया। मरना कोई मर्दानगी नहीं है, जीकर दिखाओ। और ये बात सच है, मैंने जब परमेश्वर के लिए जीना शुरू किया, परमेश्वर ने मेरा इस्तेमाल मेरे पिताजी के लिए किया, परमेश्वर ने मेरा इस्तेमाल मेरी माताजी के लिए किया, परमेश्वर ने मेरा इस्तेमाल मेरी वाइफ के लिए, मेरे बच्चों के लिए किया, परमेश्वर ने मेरा इस्तेमाल तुम्हारे लिए भी किया। आपको किसी के लिए नहीं जीना है। पहली बात आप माइंड क्लियर कर लो, आपको किसी के लिए नहीं जीना है, आपको परमेश्वर के लिए जीना है। जब आप परमेश्वर के लिए सच में जीने लगते हैं ना, तो परमेश्वर तुम्हारे द्वारा बहुतों को जिंदगी देता है, बहुतों का परमेश्वर भला करते हैं। प्रभु ने कहा जो डाली मुझ में है वो फलती है। हालेलुया। इसलिए परमेश्वर के लिए आपको जीना है। ये विधवा ने ना अपना गम नहीं बताया, मेरा पति मर गया, प्रभु को मानकर मुझे क्या फायदा, प्रभु ने मेरे पति को बहुत जल्दी उठा लिया। हाँ, 84 साल से विधवा थी, उसने अपना गम नहीं बताया, उसने अपना दम दिखाया। दम। कई लोग मुझे मिलते हैं, हमेशा रोते रहते हैं, हमेशा अपना गम बताते हैं, पास्टर हमारा घर में ऐसा हो गया, पास्टर मेरा आदमी का ऐसा हो गया, पास्टर मेरा औरत का ऐसा हो गया, पास्टर मेरा पिताजी का ऐसा हो गया, पास्टर मेरा माताजी का ऐसा हो गया। बहुत सारे लोग मुझे मिलते हैं, अपना हमेशा गम बताते हैं। कोई बात नहीं, आप बताइए, मैं आपके लिए प्रार्थना करूंगा, लेकिन मैं एक बात बोलना चाहता हूं, गम बताने से अच्छा है दम दिखाओ। बाजू वाले बोलो, गम बताने से अच्छा है दम दिखाओ।
आई बाजू वाले को बोलो, गम मत बताओ, मेरे पास भी बहुत गम है, दम दिखाओ, दम। अपने गम में, दुख में, दर्द में, आँसू में, बीमारी में, कमी घटी में दम दिखाओ, परमेश्वर के लिए दम दिखाओ। Hallelujah, hallelujah. परमेश्वर ने गम बताने के लिए नहीं बोला, दम दिखाने के लिए। आप सबको पता है मेरी गवाही, सात साल झाड़ू मारा, टॉयलेट साफ किया, कचरा उठाया, दो दो रुपए के लिए रोड पे जाके घूमता था, चार रुपया वड़ा पाव खाने को पैसा नहीं, दो रुपया सेंग खाने को पैसा नहीं, ऐसी मेरी हालत थी। लेकिन मैंने गम नहीं बताया, मैंने दम दिखाया, मैंने दम दिखाया। हालेलुया। मैं परमेश्वर के लिए खड़े रहा, मैंने परमेश्वर को नहीं छोड़ा, मैं परमेश्वर के प्रार्थना में आते रहा, उपवास करता रहा, प्रार्थना करता रहा, वचनों को पढ़ता रहा, वचनों को सुनाता रहा। मैंने दम दिखाया और आज उसका फायदा परमेश्वर ने मुझे दिया है। हाँ, हालेलुया। आज मैं आपसे कहना चाहता हूं, गम बताने का बंद करो। स्टेशनरी में भी बहुत गम है, लोगों के जीवन में भी बहुत गम है। गम मत बताते बैठो, अपना दम दिखाओ। Hallelujah, hallelujah. परमेश्वर चाहता है कि आने वाले साल में आप दम दिखाएँ। प्रेरितों अट्ठाईस का तीन से पांच, ये आखिरी वचन है, फिर हम खत्म करेंगे।
जब पौलुस ने लकड़ियों का गट्ठा बटोर कर आग पर रखा तो एक सांप आंच पाकर निकला और उसके हाथ से लिपट गया। जब उन निवासियों ने सांप को उसके हाथ से लटके हुए देखा तो आपस में कहा, सचमुच यह मनुष्य हत्यारा है कि यद्यपि समुद्र ने समुद्र से बच गया तो भी न्याय ने जीवित रहने न दिया। तब उसने सांप को आग में झटक दिया और उसे कुछ हानि न पहुँची।
आगे
परंतु वे बाट जोहते थे कि वह सूझ जाएगा या एकाएक गिर के मर जाएगा। परंतु जब वे बहुत देर तक देखते रहे और देखा कि उसका कुछ भी नहीं बिगड़ा तो अपना विचार बदल कर कहा, यह तो कोई देवता है।
सुनो, ये वचन तुम्हारे लिए। मुझे नहीं पता किसको किसको किस तरह के कितने सांप ने लपेटा है। आज आपको सिर्फ क्या करना है? झटकना है। क्या करना है? झटकना है।
बहुत सारे लोगों ने तुम्हें गलत समझा है, तुम्हारे बारे में अच्छा नहीं बोला। मैं एक बात कहना चाहता हूं, थोड़ा सा और रुक जाओ, थोड़ा सा और रुक जाओ, लोगों के विचार बदल जाएंगे। तुम्हारे प्रति उनका व्यवहार बदलने वाला है। मैं आपसे कह रहा हूं, थोड़ा सा और रुक जाओ, आज की रात रुक जाओ। जैसे नया साल होगा, लोगों के विचार और व्यवहार तुम्हारे साथ बदल जाएगा, क्योंकि उन सांपों को आज आप झटकने वाले हो। हालेलुया। लोग कह रहे थे ये हत्यारा है, अभी कह रहे ये देवता है। मुझे भी, मुझे भी बहुत साल पहले लोग मुझे गलत समझ रहे थे, अभी उन्हें समझ में आया ये व्यक्ति वैसा नहीं है जैसा हम सोचते हैं। दिखता तो हमारे जैसा है, रहता हमारे जैसा है, लेकिन हमारे जैसा है नहीं।
हालेलुया।
जिस कंपनी में मैंने काम किया पाँच साल, पूरी कंपनी मुझसे परेशान थी। पता है किस बात के लिए? पूरी कंपनी में सब के सब चोर और बेईमान, खाली मेरे से परेशान थे मेरी ईमानदारी के लिए, कि यही एक व्यक्ति है गलत काम नहीं करता, हाथ ऊपर कर लेता है और इससे डर भी नहीं है काम पे से निकाल देंगे, क्योंकि मैं जानता हूं कि तुम मुझे निकालोगे तो मेरा परमेश्वर मुझे कहीं और लगा देगा।
हालेलुया।
सुनो परमेश्वर के लोगों, कभी भी ना ईमान अपना बेचना मत। हेलो, कड़की लगी है, सोना बेच दो, गहना बेच दो, पर कभी भी अपना ईमान बेचना नहीं है। हालेलुया। परमेश्वर के लिए इज्जत कमाओ। मैंने इज्जत कमाई है, मैंने नाम कमाया। इज्जत कमाई जाती है, नाम कमाया जाता है। आज भी वे लोग कभी भी मुझे मुझसे अगर कहीं मिल जाते हैं ना, तो मुझे बहुत अलग अलग इससे देखते हैं, उन्हें पता है। और मैं था क्या, टेम्पो चलाने वाला व्यक्ति, पाँच साल टेम्पो चलाया। मेरा कोई ऊंचा पोस्ट नहीं था, मेरा काम था हमालीगिरी, मथाड़ीगिरी, लोडिंग अनलोडिंग का काम था मेरा। लेकिन कंपनी के सब लोग मुझसे डरते थे।
किसी के अंदर हिम्मत नहीं कि मुझसे गलत काम करवा ले, सब मुझसे डरते थे। और जब मैंने कंपनी में काम छोड़ा तो मेरे जो सीनियर लोग थे ना, सबके सामने उन लोगों ने मुझसे माफ़ी मांगी कि हमने जब कभी भी तुम्हें गलत काम करने के लिए बोला उसके लिए सॉरी। वो तो बड़े पोस्ट पे थे, मैं तो टेम्पो ड्राइवर था। कैसे खुदा झुकाता है मैंने अच्छे से देखा है। हालेलुया। घूम फिर के मैं आपको वही कहना चाहता हूं, मैं ईमान नहीं बेचता, मैं परमेश्वर के लिए जीता हूं, मैं परमेश्वर के लिए खड़ा रहता हूं। मैंने मार खाई है, मैंने गालियां खाई हैं, लेकिन मैं बहुत जिद्दी था कि मैं प्रभु के प्रार्थना में मैं जाऊंगा। आप में से शायद ही कोई होगा, मुझे नहीं पता। हर संडे मैं मार खाता था, हर संडे। और ऐसी वैसी मार नहीं, ऐसी वैसी पट्टे की मार, डंडे की मार, बेलन की मार, चप्पल की मार, झाड़ू की मार खाता था। हर संडे कुछ ना कुछ मुझे मेरी धुलाई होती थी, सिर्फ एक ही बात के लिए, प्रार्थना में क्यों जाते हो, जाओ मत। अगर मैं ये प्रार्थना में नहीं आता ना, आज मैं आपको सच बोलता हूं, इतना बिगड़ला इंसान तुमने जिंदगी में कभी नहीं देखे होंगे। लेकिन परमेश्वर के प्रार्थना में आके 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 परमेश्वर ने मुझे बदल ही दिया। नाम मेरा वही है, जात मेरी वही है। आज भी मेरा आधार कार्ड देख लो, पैन कार्ड देख लो, लेकिन परमेश्वर ने मेरा जीवन को बदल दिया, मेरा मन को बदल दिया, मेरा दिल को बदल दिया। हालेलुया। और मैं इस बात से बहुत खुश हूं कि परमेश्वर ने मुझ जैसे बिगड़ेले को बदल दिया। हाँ, जिन सांपों ने आपको लपेटा है, आज आप उन्हें झटकना है। नए साल में आप राज करोगे, आप आनंद करोगे, आशीषें ढूंढ ढूंढ के तुम्हारे पास आने वाली है। जो तुम्हारे काम इतने सालों में नहीं हुए ना, मैं आपको बोल रहा हूं इन मुंह से कि आने वाला साल में तुम्हारा हर काम परमेश्वर करने वाला है। हालेलुया। क्या आप मेरे साथ एक छोटी सी प्रार्थना कर सकते हैं? अपनी आंखों को बंद कर ले।
सभी लोग बस एक दो मिनट के लिए अपनी आंखें बंद कर ले और मेरे साथ प्रार्थना करें। कहो, प्रभु यीशु, जब से मैंने आपको जाना और आपको माना और आपको अपनाया, तब से लेकर अभी तक मैं जहां कहीं भी गलत हूं और सही नहीं हूं, जाने अनजाने में जो भी पाप, बुराइयां, गलतियां, मूर्खता मैंने किया है, मैं कबूल करता हूं, मैं पश्चाताप करता हूं, मुझे क्षमा करो प्रभु, मुझे क्षमा कर दो। आपके लहू से मुझे धो दे, शुद्ध कर दे। प्रभु यीशु, मेरे जीवन पर जितने भी श्राप, बदुआएं, गालियां, कोसना, कुड़ना, घृणा किए जाना, नखारे जाना और इसके अलावा अगर कोई जादू टोना का शक्ति, कोई बुरे सपनों का प्रभाव, दुष्ट शैतान, दुष्टात्माओं का कोई वैदिक अधिकार, सामर्थ, गढ़ है, बंधन गर मेरे जीवन पर है, यीशु मसीह के नाम में मैं तोड़ देता हूं। यीशु मसीह के नाम में तोड़ देता हूं। जितने सांपों ने मेरे जीवन को, जो कुछ मेरा है उसको लपेटा है, उन हर एक सांपों को मैं यीशु मसीह के नाम में झटक देता हूं, झटक देता हूं। मेरे गले के बंधनों को खोल देता हूं, मेरे ऊपर की धूल को झाड़ देता हूं, अपने आप को मैं आजाद करता हूं, मेरे वस्त्र को मैं पहन लेता हूं। यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करता हूं, आमीन। आप में से बहुतों के शरीर में समय नहीं है, लेकिन मैं जो कह रहा हूं मैं झूठ नहीं कह रहा हूं। आप में से बहुतों के शरीर में अद्भुत कार्य हुए हैं, अद्भुत चंगाई, अद्भुत चमत्कार हुआ है।
आप यहाँ से जाने के बाद कोई ऐसा है जो आपको, जिसका पता आपको रिपोर्ट निकालने के बाद चलेगा, आप बिंदास जाओ और रिपोर्ट निकाल लो, और आपको रिपोर्ट में आप हैरान हो जाएँगे, डॉक्टर हैरान हो जाएगा, क्योंकि आपकी रिपोर्ट बदल गई है। मैंने कहा तुम्हारी रिपोर्ट बदल गई है और तुम्हें देखना है तो जाके निकाल लो और खुद देख लो जो मैं तुमसे कह रहा हूं। तुम्हारी रिपोर्ट बदल गई है। तुम्हारा शरीर में जो बीमारियां, जो प्रॉब्लम थे, वो तुम्हें छोड़ के चले गए हैं। परमेश्वर ने आज आपको आज़ाद किया है। मेरी बातों को हल्के में नहीं लेना। मैंने जो कहा है आपको पता, आप में से बहुतों को, जब मेरे मुख से कुछ निकलता है वो बात हमेशा सच होती है। हालेलुया। आप घर में जाके चेक कर लेना, आप रिपोर्ट निकाल के चेक कर लेना, कोई भी आपको कुछ भी, आपको जो भी फिजिकली प्रॉब्लम था, आप आज ही घर में जाके चेक करना। Hallelujah, hallelujah. प्रभु आप सबको आशीष दे। आने वाला जो साल है आपको मुबारक हो, और आने वाले साल में आप भले चंगे रहें, तुम्हारे हर काम सफल हो, तुम्हारा जीवन एक विजेता का जीवन हो, तुम्हारा विवाहित जीवन आशीषित हो, तुम्हारे बच्चे फूले फले, प्रभु में बड़े, प्रभु की सेवा करें, उन्हें कोई भी कमी घटी ना हो। Hallelujah, hallelujah. हमने जो आपको आशीष दी है वो आशीष आपको लग गई है। हालेलुया। अभी एक स्पेशल सॉन्ग होगा, एक स्पेशल गीत होगा, और उसके बाद कुछ नहीं है, कुछ अनाउंसमेंट है, तो आप अभी पर जाइएगा मत। हालेलुया। हम आपको फिर से एक बार आप सभी को आशीष देने वाले हैं, मैं और मेरी वाइफ। तो वो आशीष को लिए बिना आपने यहाँ से जाना नहीं है। हालेलुया। क्योंकि वो आशीष तुम्हारे लिए बड़े काम की है।